नमस्कार, मैं हूं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Patna की 11 फटाफट खबरों को। दो साल के बाद AIIMS का Covid ward हुआ खाली। बीते दो साल के लंबे इंतजार के बाद AIIMS Patna का कोविड 19 वार्ड आखिरकार पूरी तरीके से खाली हो गया है, यानी कि इसमें एक भी कोविड 19 मरीज फिलहाल भर्ती नहीं है। होली के पहले हालांकि दो मरीज यहां भर्ती थे, जिसके बाद स्वस्थ होने के बाद 17 मार्च को एक डिस्चार्ज हो गए। वहीं Patna के पानापुर निवासी छियासी वर्षीय पारसनाथ सिंह सांस की बीमारी के साथ किडनी और हृदय के रोग से ग्रसित थे, जिसके कारण उनकी जान चली गई। लेकिन अब राहत की बात यह है कि AIIMS Patna में एक भी मरीज भर्ती नहीं है। Delhi से Patna आ रही Brahmaputra Express में टला बड़ा हादसा। बीते दिन राजधानी Patna में बड़ा रेल हादसा होते होते टल गया। मिली जानकारी के अनुसार ट्रेन के ड्राइवर की तत्परता के कारण ये संभव हो पाया। दरअसल दानापुर रेल मंडल के बिहटा रेलवे स्टेशन के डाउन मेन लाइन पर Delhi से आ रही गाड़ी संख्या एक पाँच छः पाँच सात डाउन Delhi कामाख्या Brahmaputra मेल के पीछे वाले जनरल कोच के ब्रेक बैंडिंग में अचानक लपटें देखने को मिली। जैसे ही ट्रेन के ड्राइवर को इस बात की सूचना मिली, उन्होंने इमरजेंसी ब्रेक लगाकर ट्रेन को बिहटा रेलवे स्टेशन पर ही रोक दिया। हालांकि इस दौरान बिहटा रेलवे स्टेशन पर अफरा तफरी की स्थिति देखने को मिली। यह ट्रेन रुकने के बाद यात्रियों ने राहत की सांस ली। Patna में मिनी शराब फैक्ट्री का पुलिस ने किया उद्भेदन। बिहार में कहने को शराबबंदी कानून लागू है, लेकिन कई जिले ऐसे हैं जहां पर शराब पीने और बेचने वालों की जानकारी हर दिन निकल करके सामने आ रही है। इसी कड़ी में बीते दिन राजधानी Patna में बिहार पुलिस और उत्पाद विभाग की तरफ से बड़ी कार्रवाई की गई, जिसके तहत ही टीम ने छापेमारी कर राजधानी में अवैध शराब बनाने वाली कई फैक्ट्रियों का भांडाफोड़ किया, जहां ब्रांडेड कंपनियों के शराब बनाने का काम किया जा रहा था। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Patna के पौश इलाके सहित बाईपास के तीन मंजिला इमारत के हर फ्लोर से नकली शराब बनाने का सामग्री बरामद किया गया। इसके साथ ही पुलिस ने चार शराब कारोबारी संजय, बबलू अरविंद और एक अन्य को गिरफ्तार भी किया है। Patna के सिनेमाघरों में मुफ्त में The Kashmir files देखेंगे बिहार के विधायक। The Kashmir files को लेकर बीते कई दिनों से लगातार मीडिया में चर्चा चल रही है। इस फिल्म को देखने के लिए लोग सिनेमाघर में भी लगातार आ रहे हैं। इस मूवी की लोकप्रियता को देखते हुए हाल ही में बिहार में इसे टैक्स फ्री भी कर दिया गया है। वहीं अब जल्द ही Patna के सिनेमाघरों में ये फिल्म सभी विधानमंडल के तमाम सदस्यों के लिए लगाई जाएगी। सबसे खास बात यह है कि बिहार विधानमंडल के तमाम सदस्यों को यह फिल्म मुफ्त में दिखाई जाएगी। इसके लिए सदन के तमाम सदस्यों को आमंत्रित किया जाएगा, जिसकी घोषणा उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने की है। उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद की तरफ से किए गए घोषणा के बाद ही बिहार में सियासत भी गर्मा गई है। Gandhi Maidan में 500 पुलिसकर्मी और 80 मजिस्ट्रेट की हुई तैनाती। जल्द ही बिहार दिवस को लेकर बिहार के Gandhi Maidan में आयोजित होने वाले कार्यक्रम को लेकर सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है, जिसके तहत ही Gandhi Maidan में 22 से 24 मार्च के बीच होने वाले बिहार दिवस को ध्यान में रखते हुए 500 पुलिसकर्मी और 80 मजिस्ट्रेट की तैनाती की गई। इतना ही नहीं, Gandhi Maidan में चारों तरफ सीसीटीवी कैमरा भी लगा दिए गए हैं। इसको लेकर रविवार को ही प्रमंडलीय आयुक्त कुमार रवि और डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। समारोह Gandhi Maidan के अलावा श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में आयोजित किया जाना है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार दिवस के मौके पर शिक्षा विभाग के अलावा 18 विभागों की प्रदर्शनी भी होने वाली है।
Patna से उड़ान भरने वाले विमानों का किराया पहुंचा सातवें आसमान पर। होली के मौके पर जितनी ज्यादा संख्या में लोग बिहार लौटे थे, उतनी ही संख्या में अब वापस जाने वालों की कतार भी देखने को मिल रही है। आलम कुछ यूं है कि Patna से उड़ान भरने वाली फ्लाइट की टिकट की कीमत आसमान छू रही है। Patna से अन्य शहरों के टिकट का किराया चार से पाँच गुना तक महंगा हो गया है। रविवार को Patna से Delhi जाने का किराया साढ़े चौदह हजार था। हालांकि उन लोगों के लिए थोड़ी राहत जरूर थी जिन्होंने पहले ही अपने टिकट की बुकिंग करवा ली थी। MSI की टीम लेगी IGIMS का जायजा। आज मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया की टीम IGIMS का जायजा लेने पहुंचने वाली है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार एमबीबीएस नामांकन के लिए उपलब्ध सुविधाओं का जायजा लेने के लिए टीम 24 मार्च तक Patna में ही रहने वाली है। टीम की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार एमबीबीएस नामांकन को लेकर ये जायजा लिया जा रहा है। आपको बता दें, IGIMS को 2011 में एमबीबीएस नामांकन की मंजूरी मिली थी। गौरैया को बचाने के लिए Patna में लिया गया संकल्प। बीते दिन पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने संजय गांधी जैविक उद्यान में आयोजित विश्व गौरैया दिवस पर गौरैया को बचाने को लेकर मुहिम छेड़ने की बात कही है, जिसके तहत ही उन्होंने कहा कि आपके घरों में जो खाना बच जाता है उसे कूड़े में ना फेंककर ऐसी जगह पर रख दे कि चिड़िया आती हो और उसे आसानी से खा सके। आज हम सब मिलकर संकल्प ले कि गौरैया समेत अन्य पक्षियों के लिए दाना पानी अवश्य रखना है। होली के अगले दिन शहर से नहीं उठा कचरा। होली के अगले दिन यानी कि रविवार को शहर के चारों तरफ कचरा फैला हुआ नजर आया। हर चौक चौराहे पर और मोहल्ले में कचरा देखने को मिला, जिससे लोगों की परेशानी काफी ज्यादा बढ़ गई। नगर निगम के पदाधिकारियों की माने तो होली के छुट्टी के कारण दिन में जिन मजदूरों की ड्यूटी थी वो वापस नहीं आ पाए। रात की ड्यूटी वाले मजदूर वापस आ जाएंगे और सफाई का काम शुरू कर दिया जाएगा। नगर निगम के सभी अंचलों में रविवार को कचरा नहीं उठाया गया या इतना ही नहीं, डोर टू डोर वाहन भी अपने यार्डों में नहीं निकले। हालांकि इस दौरान जेसीबी मशीन को होलिका दहन के बाद सड़क पर फैले कचरे को उठाने का काम जरूर दिया गया था। Patna में कोविड 19 के मामलों में जारी है गिरावट। बिहार में कोविड 19 मरीजों की संख्या में लगातार गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर तीन मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या बयालीस पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम राजधानी Patna की बात करें तो बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर एक मामले की पुष्टि हुई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार में कोविड 19 के मामलों में लगातार गिरावट जारी है, जिससे बिहारवासी ने राहत की सांस ली है। राजधानी Patna के Agam Kuan में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। यहाँ एक कुआं है जो अपने ऐतिहासिक महत्व के लिए जाना जाता है। इस कुएं को लेकर मान्यता है कि इसका पानी सूखे आने पर भी नहीं सूखता और बाढ़ आने के बावजूद इसके जल स्तर में कोई खास वृद्धि नहीं होती। इसके अलावा यहाँ शीतला माता का मंदिर है, जिसमें माता सीता देवी के पिंडों की पूजा की जाती है। देवी माता के लिए भी यह मंदिर काफी प्रसिद्ध है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार राजधानी Patna में खाने पीने के लिहाज से कौन सी जगह सबसे ज्यादा मशहूर है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Patna की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और।